हेलो एवरीवन, आज हम लेके आइल बानी एकदम स्पेशल बिहारी डिश। काहे से कि डिश बिहारी बा तो थोड़ा सा भोजपुरी बोलल तो बनता। तो बढ़िया से litti chokha की रेसिपी लेके आई हूँ मैं आपके लिए। आ, बहुत ही आ, इसमें अच्छे टिप्स और ट्रिक्स हैं, तो वीडियो को मिस बिल्कुल नहीं करिएगा, स्किप करके बिल्कुल नहीं देखिएगा। इसे बनाने के लिए ना मैंने गोईठे का यूज किया है ना गैस तंदूर का यूज किया है। बड़ी ही आसानी के साथ मैं आपको बताऊंगी और ये बिल्कुल वैसा ही सोना सोना सा खुशबू के साथ जो गोईठे की litti होती है उसी की खुशबू जैसी ये तैयार हो जाएगी, लेकिन गैस पे। तो पूरे स्टेप्स को आप अच्छे से फॉलो करिएगा। तो मैंने यहाँ लिया है दो कप आटा, गेहूं का आटा, और उसमें मैंने डाल लिया था थ्री टेबल स्पून बेसन, वन टेबल स्पून नमक और एक चम्मच घी। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मलना है हमें, और ताकि घी और आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद हमें टाइट डो लगाना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर। आ, litti का जो डो होता है ना वो टाइट ही होता है। तो ये बिल्कुल मेरा आटा रेडी हो चुका है। और अब मैं आपको सत्तू बनाने की इसकी जो फीलिंग्स होती है सत्तू की वो बताती हूँ। मैंने लिया है एक कप सत्तू। इसमें जाएंगे हरी मिर्च, तीन या चार हरी मिर्च मैंने काट लिया है। मिर्च कम खाते हैं तो कम डालिए। और ये लहसुन, लहसुन को मैंने इस तरह से इसलिए काटा है क्योंकि litti में लहसुन का एक क्रंच आता है ना, तो अच्छा लगता है, बाइट अच्छी आती है, मेरा मतलब है टेस्ट अच्छा आता है। और ये मैंने लिया है, इसमें दो नींबू का रस निकाल लिया था मैंने। खट्टा आप अपने हिसाब से मैनेज कर लेना, मैंने दो नींबू का यूज़ किया था रस। और स्वाद के हिसाब से मैंने इसमें नमक डाला है। नमक डालने के बाद मैंने इसमें डाला है सरसों का तेल। litti में सरसों तेल ही पड़ता है। और सरसों तेल डालने के बाद, क्योंकि बिल्कुल बिहार से ये litti आई है ना, बिहारी litti, तो बिल्कुल बिहारी अंदाज में बता रही हूँ। ये मैंने डाला कलौंजी, या आ, बिहारी में इसको मंगरेला कहते हैं, पर ये कलौंजी है। तो मैंने एक चौथाई चम्मच कलौंजी डाली और लगभग वन टीस्पून का आधा मैंने क्रश कर कर इसमें अजवाइन डाला है। और इसी के साथ मैंने एक मुट्ठी भर धनिया के पत्ते को चॉप करके डाल दिया है। इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि सत्तू थोड़ा ड्राई हो जाता है। तो हमें क्या करना है कि इसमें तीन या चार चम्मच आप इसमें पानी मिलाइए ताकि ये थोड़ा सा भीगा भीगा सा हो जाए। बहुत ज़रूरी होता है ये प्रोसेस करना, नहीं तो इससे क्या होगा, इसे आपको जब आप सत्तू खाओगे ना तो वो गले में सरकने लगेगा या अटकने लगेगा। तो आप पानी ज़रूर मिलाएं सत्तू में ताकि वो थोड़ा बिल्कुल ऐसा हो जाएगा जब आप पानी मिलाओगे तो। और सबसे मेन चीज़, इसमें मैं थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करूँगी, प्याज नहीं डालूंगी, अदरक कद्दूकस करूँगी। अदरक लगभग मैंने एक इंच अदरक को इसमें कद्दूकस कर लिया है। अदरक को कद्दूकस करने के बाद आप इसे अच्छे से मिला लीजिए।
litti में अदरक बहुत अच्छा लगता है। अगर आप प्याज खाते हैं तो आप मिला सकते हैं प्याज, पर मैं नहीं डाल रही हूँ प्याज क्योंकि प्याज से ना एक स्मेल आने लगता है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब आती है चोखे की बारी। तो मैंने ले लिया एक बैगन और तीन टमाटर। बैगन को हम एक बूंद तेल से थोड़ा ग्रीस कर लेंगे। इससे क्या होता है ना, बैगन बहुत जल्दी पक जाते हैं। और ग्रीस करने के बाद मैं चाकू से बैगन के बीच में चीरा लगाकर चेक कर लूँगी कोई इसमें कीड़ा वगैरह तो नहीं लगा है, अदरवाइज वो कीड़ा भी पक जाएगा और हमें पता नहीं चलेगा और हम कीड़े कीड़े का भी chokha बना के खा लेंगे। तो ये प्रोसेस करना भी बहुत ज़रूरी है। आप बैगन को बीच से काट कर ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि वो बैगन मतलब साफ़ है कि नहीं। तो ये बिल्कुल साफ़ है। अब इन तीन इन सारे चीज़ों को मैं फ्लेम पे रख दूँगी मीडियम करके, और धीरे धीरे अलट पलट कर मैं इसे जब तक मुझे लगेगा कि हाँ ये सॉफ्ट हो गई है, पक गए हैं, तब तक मैं इन्हें पकाऊंगी। तो यहाँ ये पक गए और ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब इनका जो ब्लैक पार्ट है, जो छिलका है, उसे मैं अच्छे से पील कर लूँगी। सारे छिलकों को पील कर लूँगी मैं। मैंने आलू भी बॉईल कर लिया था क्योंकि ये chokha में आलू भी डलता है, तो मैंने तीन आलू पहले ही बॉईल करके रख लिया था। बिल्कुल इस तरह से आपको पील करना है। और इसी तरह से मैं आपको बैगन भी पील करके दिखाती हूँ। उसके भी छिलके बड़े आराम से निकल जाते हैं, लेकिन ठंडा हो जाने पे ही आप छिलका हटाइएगा, नहीं तो ये बहुत गर्म होते हैं, फिर हाथ जल जाएंगे। बैगन का छिलका इस तरह से आपको पील करना है। इसी तरह से मैंने अपने सारे टमाटर, बैगन और आलू को अच्छे से छील कर साफ़ कर लिया। इसमें जाएगा प्याज। मैंने एक छोटा साइज़ का प्याज को चॉप कर लिया था, थोड़ा सा धनिया पत्ता चॉप कर लिया है, और इसके साथ इसमें जाएगा थोड़ी सी हरी मिर्च। हरी मिर्च मैं कम ही डाल रही हूँ क्योंकि मैंने सत्तू में भी डाला था तो बच्चों को भी खाना है, तो आप अगर मिर्च खाते हैं तो आप अमाउंट बढ़ा लीजिएगा। मैंने नमक डाला इसमें एक छोटा चम्मच नमक। नमक का भी ध्यान रखिएगा chokha में। और सरसों का तेल, जी हाँ, इसमें सरसों का तेल कच्चा ही जाता है। बिहारी litti chokha में सरसों का तेल कच्चा ही पड़ता है। अब इन सारे चीज़ों को थोड़ा सा मैं लहसुन भी डाल रही हूँ। अब इन सारे चीज़ों को मैं मैश करूँगी, और क्योंकि बिहारी chokha है तो इसके लिए मुझे अपने हाथों को यूज करना पड़ेगा। बिहार में लोग chokha हाथों से ही बनाते हैं, चिंता नहीं करिए, मैंने अपने हाथों को अच्छे से साफ़ कर रखा है। तो इसे हल्के हाथों से मैं मैश मैंने मैश कर लिया है। ये chokha भी बिल्कुल तैयार हो गया। अब मैंने जो आटा लगाया था इसे भी रखे हुए लगभग दस मिनट हो गया है। अब इसके मैं छोटे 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 गोली बनाऊंगी। लगभग एक बॉल साइज़ का होना चाहिए क्योंकि litti थोड़ा उसके litti थोड़ा बड़ा ही अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ पे चार पांच बॉल बना लिए हैं और इसको मैं थोड़ा सा सूखे आटे से डस्टिंग कर कर अपनी उंगलियों की मदद से इसके अंदर एक गड्ढा बना लूँगी, बिल्कुल इस तरह से।
तो ये बिल्कुल पूरा हो चुका है और अब मैं इसमें सत्तू की फिलिंग्स को डालूँगी। थोड़ा सा हल्का प्रेस करके डालिएगा और डालकर आप इसके मुंह को अच्छे से सील कर लिए कर, कर लीजिएगा। इस तरह के प्रोसेस से जब आप litti बनाओगे ना तो बिल्कुल वो गोईठे वाली litti की स्वाद आएगी, क्योंकि इसमें बेसन पड़ा है, घी पड़ा है, मतलब ये बिल्कुल सोना सोना सा बनके तैयार हो जाएगा। आप पूरे प्रोसेस को लेकिन बहुत ध्यान से देखिएगा। तो ये बिल्कुल इस तरह से इसके मुंह को हम सील कर देंगे। और इसी तरह से मैंने जो चार पांच बॉल बनाए थे उन सारे को मैं इसी तरह से फील करके तैयार कर लूँगी। तो ये हो गया। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि इसे बनाना कैसे है। तो मैंने ले लिया है कुकर। कुकर को हम एक या दो बूंद तेल से ना उसका जो बेस होता है उसको थोड़ा ग्रीस कर लेंगे। इससे क्या होगा कि आटा जो है वो कुकर के तले में चिपकेगा नहीं। इस तरह से इसको थोड़ा सा हिलाकर मैं ग्रीस कर लूँगी। और इसमें मेरा कुकर क्योंकि तीन लीटर का है, छोटा है, तो इसमें एक बार में चार से पाँच litti ही जाती है। तो बिल्कुल जैसे फ्लावर बनाते हैं ना हम गोल गोल, वैसे ही फ्लावर शेप की तरह मैं इसे रख दूँगी। और रखने के बाद आपको ये ध्यान रखना होगा कि कुकर के ढक्कन की रबड़ और सीटी ज़रूर निकाल लीजिएगा। स्लो आंच पे, लो आंच पे मैं इसको आ, मुश्किल से छः मिनट तक इसी तरह से पकाऊंगी। जब छः मिनट हो गया तब क्या करना है, कुकर को खोलकर litti को पलट लेना है और बहुत ध्यान से पलटना है, नहीं तो हाथ जलता है क्योंकि कुकर काफ़ी गर्म रहता है। तो पलट गया और इसे भी मैं पाँच मिनट तक पकाऊंगी, क्योंकि आटा है ना, आटा को अच्छे से पकाना होता है। तो इसे भी कम आंच पे ही मैं पाँच मिनट पका लूँगी। और पाँच मिनट भी हो गया, वीडियो में बड़ा जल्दी पाँच मिनट बीत जाता है। तो ये हो गया। अब मैं इसको बताती हूँ कि ये जो litti का रंग होता है ना कैसे होता है। तो जिसके पास ये जाली नहीं है उसके लिए भी बताऊंगी, जिसके पास जाली है उसको भी बता रही हूँ कि इस जाली पे आप रखिए और चिमटे की मदद से उलट पुलट कर थोड़ा सा स्पॉट्स आ जाता है ना ब्लैक वाला, तो लगता है कि अरे वाह ये तो बिल्कुल गोईठे की litti. और अगर आपके पास जाली नहीं है तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं, इससे भी थोड़ा जल्दी जल्दी करिएगा, नहीं तो क्या है ना कि जल जाएगा। अब इससे भी, क्योंकि litti तो अंदर से पक ही गई है, ऊपर से हमें दिखाना होता है कि हाँ भाई इसमें स्पॉट्स आ गए, ये पूरे गोईठे की litti बनके तैयार हो गई है। तो इस तरह से ये हो गया, बिल्कुल तैयार है। देखिए कोई फ़र्क नहीं है, स्वाद में भी फ़र्क नहीं होता है। आप एक बार बना के देखिएगा। अब ये बिहार की litti में घी तो जाता ही है, तो इसको मैं थोड़ा सा घी इस पर डालकर इसको मैं टॉस कर लूँगी। ये तैयार हो चुका है। अब बस ज़रूरत है इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग करने की, ताकि जिसको दे तो वो बस टूट पड़े खाने को। तो बिहारी litti है भाई, घी तो कटोरी में डालना बनता है, और साथ में कच्चा प्याज और मिर्च और chokha. वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा तो शेयर करें, वीडियो को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and thank you for watching.